बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस को फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरना पड़ रहा है। कोविड के दौरान फाइनेंशियली हर एक इंसान टूटा है। बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज का भी काम बंद हो गया है, शूटिंग नहीं हो रही है, इवेंट्स नहीं हो रहे हैं और जब इंसान डेढ़ साल से घर में बैठेगा तो उसका घर कैसे चलेगा। ऐसे में ये सेलिब्रिटी है जिसने शेयर किया कि फाइनेंशियली वो टूट चुकी है। सबसे ताजुब की बात तो ये है कि ये सेलिब्रिटी एक स्टार किड है। इनके पिता इंडस्ट्री के बहुत बड़े एक्टर हैं, नामी एक्टर है, टॉप एक्टर्स में माने जाते हैं और इनकी मॉम भी एक एक्ट्रेस रह चुकी है। बात हो रही है कमल हसन की बेटी श्रुति हसन की। श्रुति हसन ने रिसेंटली इंटरव्यू में अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर जो ये बात बताई है कि वो फाइनेंशियली टूट गई है, वो वाकई में शॉकिंग है कि जब इतने बड़े एक्टर की बेटी होने के बावजूद वो इस दौर से गुजर सकती है तो फिर आम इंसान का तो क्या ही हो रहा होगा। श्रुति हसन ने इसके पीछे का कारण भी बताया। ऐसा नहीं है कि उनके पिता उन्हें मदद नहीं कर सकते या उनके पिता के पास उन्हें देने के लिए पैसे नहीं है, लेकिन श्रुति हसन कहती है कि जब आप जिंदगी अपने हिसाब से जीते हो, जब अपनी जिंदगी अपने हाथों में लेते हो, तब आपके लिए बहुत सारी चीजें रेस्ट्रिक्ट हो जाती है। उनके पिता का भले ही बहुत बड़ा नाम है, भले ही उनके पिता के पास बहुत पैसा है, लेकिन उनके पर्सनल बिल्स चुकाने की जिम्मेदारी वो उनके पिता की नहीं है और ना ही वो उनके पिता से पैसे लेती है, वो खुद चुकाती है। ऐसे में सिर्फ पर्सनल बिल्स या फिर ग्रोसरीज की बात होती तो ये खर्चा तो श्रुति हसन वैसे ही निकाल लेती, लेकिन लॉकडाउन लगने से पहले श्रुति हसन ने एक ऐसा काम किया जो वैसे तो अच्छा काम कहा जाता है, लेकिन आज की डेट में श्रुति कह रही है कि मैंने ये काम करके बहुत गलत डिसीजन लिया और जिसने भी ये काम नहीं किया वो सेफ है। एक्चुअली श्रुति हसन ने लॉकडाउन लगा था उससे पहले ही अपने लिए नया घर और नई गाड़ी ली थी जिसकी इंस्टॉलमेंट शुरू हो गई थी। ये इंस्टॉलमेंट शुरुआत में तो श्रुति हसन ने भरी, लेकिन एक डेढ़ साल से लॉकडाउन के कारण अब श्रुति हसन फाइनेंशियली थोड़ी उलझ गई है। तो अभी मैं फाइनेंशियली बहुत लिमिटेड तरीके से जी रही हूँ। मेरे लिए ऐसा नहीं है कि मेरे मम्मी या पापा मेरे बिल्स या ईएमआईज चुकाते हो। सोशल मीडिया पर श्रुति हसन काफी एक्टिव रहती है और अगर उन्हें कुछ गलत लगता है तो वो कहते वो चूकती भी नहीं है। हाल ही में जब कई सारे सेलिब्रिटीज मालदीव्स गए तब भी श्रुति हसन ने इन सारे सेलिब्रिटीज को स्लैम किया था और कहा था कि ये वो टाइम नहीं है जब आप हॉलीडेज पर जाएं और वहाँ के पिक्चर्स सोशल मीडिया पर डालें। ये वो टाइम है जब आपको किसी की मदद करनी चाहिए, लोगों के काम आना चाहिए। ये लग्जरी, ये प्रिविलेज तो आप बाद में भी शो कर सकते हैं।